फ्रेंड्स, कैम्स के शेयर में हमारे काफ़ी सारे रिटेल इन्वेस्टर भाई फंस चुके हैं, क्योंकि काफ़ी लोगों ने इस शेयर को चार हज़ार रुपये के आसपास के लेवल से बाय किया है मना करने के बावजूद। तो उन लोगों का ये प्रश्न था कि आज अचानक से इस शेयर में दस परसेंट के आसपास की हमको गिरावट क्यों देखने को मिल रही। तो ओवरऑल फ्रेंड्स, पब्लिक डोमेन में कोई बहुत बड़ी नेगेटिव न्यूज़ अभी कैम्स की ओर से सामने नहीं आ रही, ना ही ऑफिशियली कोई ऐसी नेगेटिव न्यूज़ नहीं। मगर आपने देखा होगा कि इस आईपीओ को आए हुए एक साल हो चुका है, तो यहाँ पर जो भी लॉकिंग पीरियड होता है उसका टाइम समाप्त हो गया। तो इसी वजह से जो इंटरनल टीम होती है, यानी कि मैनेजमेंट वगैरह जो भी यहाँ पर बड़े इन्वेस्टर होते हैं, उन लोगों की ओर से हमें यहाँ पर शायद प्रॉफिट बुकिंग आई होगी, इसी वजह से यहाँ पर शेयर में भारी गिरावट देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल यहाँ कोई बहुत बड़ी नेगेटिव न्यूज़ नहीं है, प्रॉफिट बुकिंग की वजह से शेयर गिरा है ऐसा हम कह सकते हैं। तो जो भी लोग अभी इस शेयर को चार हज़ार रुपये के आसपास के लेवल पर लेकर बैठे थे उसको डेफिनेटली होल्ड करना है, क्योंकि अगले आने वाले दिनों में वापस ये शेयर ऊपर जाएगा, ऐसी मुझे पूरी पूरी उम्मीद है।